सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के द्वारा हाल ही में STATUE OF LADY JUSTICE का नया अवतार लाया गया है, यानी रीमॉडिफाई किया गया है। देखिए, पहले जो STATUE OF LADY JUSTICE थी उसके आँख पर पट्टी बंधी हुई थी, अब उस पट्टी को हटा दिया गया है। एक हाथ में तराजू था, तराजू है, दूसरे हाथ में तलवार था, तो तलवार हटाकर कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया को ला दिया गया है। ये नया बनाया गया है, न्यू स्टैचू को अनवील किया गया है। और सुप्रीम कोर्ट का जो जजेस लाइब्रेरी है वहीं पर ये न्यू स्टैचू को स्थापित किया गया है। आइए अब समझते हैं कि ये जो लेडी जस्टिस का स्टैचू है ये थी कौन, है किसका, ये स्टैचू किसका है। तो इंडिया में बात की जाए तो इंडिया में लेडी जस्टिस का स्टैचू लाया गया था ब्रिटिशर्स के द्वारा, कॉलोनियल एरा में अंग्रेज़ों के द्वारा, ब्रिटिशर्स के द्वारा जब यहाँ पर हुकूमत करती थी, ब्रिटिश इंडिया हुआ करता था, उस समय ब्रिटिशर्स के द्वारा जस्टिस, लेडी जस्टिस का स्टैचू लाया गया। लेकिन ब्रिटिशर्स ने कहाँ से उठाया? ब्रिटिशर्स ने उठाया रोमन आर्ट से। रोमन आर्ट में एक जस्टिटिया नाम का स्टैचू हुआ करता था, और लेकिन रोमन्स वालों ने उठाया ग्रीक से। ग्रीक गॉडेस एक थी जिसका नाम था एस्ट्रिया, ग्रीक गॉडेस जिसका नाम एस्ट्रिया। और जो एस्ट्रिया थी, एस्ट्रिया ये डॉटर थी किसकी? दो लोगों की डॉटर थी, Astraeus and Eos. Astraeus and Eos की ये डॉटर थी। और ये जो है ये वर्जिन गॉडेस थी। एस्ट्रिया किस चीज़ की? Virgin, virgin goddess of justice, innocence, purity and precision. Greek mythology में ये चीज़ें हैं। रोमन माइथोलॉजी के अकॉर्डिंग जस्टिस की गॉडेस जस्टिटिया, और ये इंट्रोड्यूस किया गया रोमन एम्पेरर अगस्टस के द्वारा। रोमन एम्पेरर अगस्टस ने रोम में रूल किया। फर्स्ट रोमन एम्पेरर था, रोमन एम्पायर का नींव रखा अगस्टस ने। फर्स्ट रोमन एम्पेरर था जो कि रूल किया 27 बीसी से लेकर जब तक कि उसकी मृत्यु नहीं हुई 14 एडी तक का। जो लेडी गॉडेस थी जस्टिटिया, उसका टेंपल भी बनवाया गया। टाइबेरियस एक एम्पेरर था, टाइबेरियस के द्वारा उसका टेंपल भी बना-, बनाया गया लेडी जस्टिस का। उसके बाद अगला एम्पेरर आया वेस्पेसियन, जिसने कॉइन्स बनाया, मिंटेड कॉइन्स बनाया, जिस पर गॉडेस का, गॉडेस ऑफ जस्टिस का पिक्चर था। देखिए, स्टार्टिंग में स्टैचू के पास ना हाथ में तराजू था, ना तलवार था, ना आँख पे पट्टी था, सिंपली एक स्टैचू था। लेकिन वक्त के बदलते साथ साथ में हाथ में स्टैचू, स्टैचू के हाथ में एक स्केल दे दिया गया, बैलेंसिंग तराजू दे दिया गया। ये तराजू का क्या काम करता है? देखिए, हम लोग जो देखते हैं डेली लाइफ में दुकानों पर तराजू क्या करता है, एक चीज़ एक तरफ बटखरा रखा जाता है, दूसरी तरफ सामान को तौला जाता है। तो सिमिलरली ये जो लेडी जस्टिस का स्टैचू है, यहाँ पर जो स्केल है, स्केल पर क्या चीज़ तोला जाता है, जो अवेलेबल एविडेंस होता है और दोनों पार्टीज़ के तरफ से जो भी आर्ग्यूमेंट्स होता है उसको तोला जाता है। ये सिंबलाइज करता है कि ये जो तराजू है, स्केल है, उसको तौलता है, नापता है, देखता है किसके एविडेंस में ज़्यादा वजन है, किसका आर्गूमेंट ज़्यादा पावरफुल है, कौन सच बोल रहा है, कौन झूठ बोल रहा है, वो चीज़ इस पर तौला जाता है। ये डिपिक्ट करता है स्केल। और यही चीज़ आ जाता है किसका सिंबल, फेयरनेस का सिंबल। स्टार्टिंग में आंखों पर पट्टी नहीं हुआ करती थी, लेकिन सिक्सटीन सेंचुरी में आंखों पर पट्टी लगा दिया गया है। आंखों पर पट्टी जब स्टार्टिंग में लगाया गया तो उसका मतलब ये था कि आंख पर पट्टी है, यानी स्टैचू के सामने lady justice, statue of lady justice के सामने कोई भी इम्पार्शियलिटी हो रहा है, कोई भी इनजस्टिस हो रहा है, तो वो इनजस्टिस को नहीं देख रही है, केवल एंड केवल जस्टिस को देख रही है, ये माना जाता था। लेकिन वक्त के बीतते साथ साथ ये आँख पर पट्टी को माना जाने लगा, ये पट्टी इसलिए है क्योंकि ये इम्पार्शियल है, किसी को देखती नहीं है कौन अपना है, कौन पराया है, कौन गोरा है, कौन काला है, कौन किसके पास ज़्यादा पैसा है, कौन कमज़ोर है पैसा से, कौन गरीब है, ये कुछ नहीं देखती है, इम्पार्शियल है इन चीज़ों से। ये डिपिक्ट करता है आँख की पट्टी को। लेकिन फ़िलहाल में फ़िलहाल में अक्टूबर 2024 में चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के द्वारा, सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ये पट्टी हटा दिया गया है और कहा गया है कि ये जो स्टैचू है, जस्टिस है, ये सब कुछ देखती है, सब कुछ समझती है और उसके बाद फैसला किया जाता है, जजमेंट सुनाया जाता है, कौन सही है, कौन गलत है, किसके हक में फैसला जाएगा। एंड ये जो हाथ में स्वॉर्ड है, तलवार है, ये दो धारी तलवार होता है, डबल एज्ड तलवार होता है। ये सिम सिंबलाइज करता है पावर को, अथॉरिटी को। लॉ का पावर क्या है, लॉ का अथॉरिटी क्या है, उसको ये सिंबलाइज करता है। और डबल एज्ड दो धारी तलवार है, ये इस चीज़ को सिग्निफाई करता है कि ये ज़रूरत आने पर खुद को प्रोटेक्ट भी कर किया जा सकता है। लॉ खुद को प्रोटेक्ट भी करता है और पनिश भी करता है। देखिए जो डबल धारी तलवार होता है, कोई दुश्मन आक्रमण कर रहा है तो ये तलवार से बचाया भी जाता है और कोई दुश्मन है तो उसके ऊपर वार भी किया जाता है। ये डिपिक्ट करता है डबल एज्ड स्वॉर्ड। तो हम लोग कह सकते हैं कि आँख पर पट्टी है, ये डिपिक्ट करता है इम्पार्शियलिटी को। ये जो तराजू है ये फेयरनेस को बताता है और जो हाथ में तलवार है ये इन्फोर्समेंट मैकेनिज्म को बताता है। लेकिन अब ये तलवार हटाकर हाथ में कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया ला दिया गया है कि हमारा जो लॉ है, संविधान है, हमारा जो कानून है वो कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग चलता है, आउट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन नहीं चलता है। इसीलिए तलवार हटा के कॉन्स्टिट्यूशन ला दिया गया हाथ में और पट्टी हटा दिया गया क्योंकि इंसाफ, न्याय जो हो रहा है वो अनदेखा नहीं होता है, वो सब कुछ देखते हुए, जानते हुए जस्टिस देखती है। Lady justice, goddess of ladies justice जो है, STATUE OF LADY JUSTICE, वो सब कुछ देख रही है, समझ रही है और कॉन्स्टिट्यूशन हाथ में है, कॉन्स्टिट्यूशन लेकर बात हो रहा है कि क्या लॉ का एनफोर्समेंट होना चाहिए, वो डिपिक्ट करता है।
तो ये था इस वीडियो में हमारा LADY JUSTICE का जो न्यू अवतार आया है, जो न्यू रूप अनवील किया गया है, उसके बारे में था। I hope video useful लगा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. जय हिंद।